Good afternoon everybody, welcome to Curious Minds. ये है federalism का Part 2। अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा है तो आप प्लीज़ पार्ट 1 देख लीजिए। उसके बाद हम पहुंचते हैं India में। India का federalism कैसा है? India में जो वर्ड फेडरेशन है वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में यूज़ नहीं किया गया है। हमारे में यूनियन वर्ड यूज़ हुआ है, ठीक है, और ये बेस्ड है, इंडियन यूनियन बेस्ड है federalism के प्रिंसिपल्स पे, जैसे कि 3 tier government of India, central government आती है, स्टेट गवर्नमेंट आती है, पंचायत्स एंड म्यूनिसिपैलिटीज़ आते हैं। हर एक की इनमें से सेपरेट जुरिस्डिक्शन है, ऑटोनॉमस हैं, कुछ पावर्स हैं इनके पास। नेक्स्ट आ गई 3 fold sharing of power between centre and state, जैसे कि आपकी आ गई union list, state list and concurrent list. Union list वो लिस्ट है जिसमें वो सब्जेक्ट्स आएंगे जो नेशनल इंपॉर्टेंस के हों, जैसे कि आपका डिफेंस हो गया, फॉरेन अफेयर्स हो गया, कम्युनिकेशन हो गया। ये इसमें ये वाले सब्जेक्ट्स इसीलिए आते हैं कि एक यूनिफॉर्म पॉलिसी क्रिएट हो सके इंटायर कंट्री के लिए, ठीक है, कॉमन इंटरेस्ट वाला। सेकेंड लिस्ट है स्टेट लिस्ट। इसमें वो सब्जेक्ट्स आते हैं जो स्टेट एंड लोकल इंपॉर्टेंस के होते हैं, जैसे कि इन सब्जेक्ट्स में आ गया जैसे कि पुलिस, एग्रीकल्चर एट्सेट्रा। इसमें क्या होता है, बस स्टेट ही लॉज बना सकती है इन लिस्ट के सब्जेक्ट्स पर। नेक्स्ट आती है कंकरेंट लिस्ट। कंकरेंट लिस्ट में आ गया जैसे एजुकेशन, फॉरेस्ट्स एट्सेट्रा। इसमें बोथ यूनियन और स्टेट दोनों लॉज बना सकते हैं, ठीक है। तो ये था इंडियन federalism कैसा है। हम आगे भी इसी टॉपिक पे कंटिन्यू करेंगे कि कई ऐसे सब्जेक्ट होते हैं जो ना यूनियन लिस्ट में आते हैं, ना स्टेट लिस्ट में आते हैं, ना कंकरेंट लिस्ट में आते हैं। उन्हें हम कहते हैं रेसिड्यूरी सब्जेक्ट्स। इन रेसिड्यूरी सब्जेक्ट्स को यूनियन गवर्नमेंट लेजिस्लेट करती है, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और India जो है वो है holding together type of federation, मतलब हर स्टेट के पास इक्वल पावर्स नहीं है। तो इसमें हम एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे कि यूटीज़ हैं, ठीक है, उनके पास स्टेट जैसी पावर्स नहीं है, बट सेंट्रल गवर्नमेंट के पास स्पेशल पावर्स हैं कि वो यूटीज़ को रन कर सकें, ठीक है। और शेयरिंग ऑफ पावर जो है वो India का बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में है, और अगर आप इसे चेंज करना चाहते हैं तो एक तो ये दोनों houses of the parliament, Lok Sabha and Rajya Sabha में 2/3 मेजॉरिटी से पास होना चाहिए एटलीस्ट, प्लस आपको डिफरेंट स्टेट के लेजिस्लेचर्स ज़्यादातर at least half of the states के लेजिस्लेचर्स को इसे फर्दर रैटिफाई करना है अगर ऐसी कोई चेंजेस लानी है। हमने पहले ही पढ़ा था कि जो FEDERALISM का कॉन्स्टिट्यूशन होता है वो रिजिड होता है कि वो आसानी से चेंज ना हो सके, क्योंकि सेंटर और स्टेट दोनों का ध्यान देना होता है। ठीक है, अगर कोई भी डिस्प्यूट हो जाती है डिवीजन ऑफ पावर्स में सेंटर या स्टेट में, तो उसे देखता है हमारा सुप्रीम कोर्ट, क्योंकि हमारी इंडिपेंडेंट जुडिशरी है। ठीक है, इसके बाद हम पढ़ेंगे Decentralisation का कॉन्सेप्ट। Decentralisation का कॉन्सेप्ट क्या होता है? Decentralisation होती है जब जो आपकी पावर है वो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट से लेके लोकल गवर्नमेंट को दी जाए। ठीक है, और इसके बिहाइंड आइडिया क्या है कि ज़्यादातर इश्यूज़ जो प्रॉब्लम्स हैं लोकल लेवल की वो लोकल लोगों को ज़्यादा पति, पता होती हैं, इसीलिए Decentralisation इंपॉर्टेंट है। और प्लस उनके पास ज़्यादा नॉलेज है अपनी प्रॉब्लम्स की, उन्हें ज़्यादातर अपनी दिक्कतें पता हैं। ठीक है, तो इसीलिए Decentralisation इंपॉर्टेंट भी है। इससे डेमोक्रेटिक पार्टिसिपेशन बढ़ती है, जो कि डेमोक्रेसी का one of the major principles है, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट। ठीक है, फिर जैसे कि हम देखते हैं विलेजेस में पंचायत्स हैं, अर्बन एरियाज में म्यूनिसिपैलिटीज़ हैं, ये हो गया Decentralisation का एग्जाम्पल्स। 1992 में क्या हुआ था कि कॉन्स्टिट्यूशन ने Decentralisation को और इफेक्टिव बनाने के तरीका निकाला, जिसमें इन्होंने कंपलसरी किया रेगुलर इलेक्शंस, इन्होंने सीट्स रिजर्व की S C, S Ts and O B Cs के लिए, 1/3 इन्होंने रजिस्ट वो किया वुमेन के लिए, इन्होंने स्टेट इलेक्शन कमीशन सेटअप की इलेक्शंस के लिए, जैसे पंचायत इलेक्शंस एट्सेट्रा के लिए, और state governments they share same power. ठीक है, जैसे कि उनमें क्या होता है, स्टेट गवर्नमेंट्स ने थोड़ी थोड़ी पावर लोकल गवर्नमेंट को दी है, पावर और रेवेन्यू भी, कि वो अपने डिसीजन ले पाएँ और चेंजेस ला पाएँ। यह है Decentralisation का कॉन्सेप्ट। अभी Decentralisation दो तरीके से मैंने आपको बोला, एक होती है आपके विलेज लेवल पे और एक होती है आपके सिटीज़ के लेवल पे। ये क्या होता है वैसे, ये डिवीजन ऑफ पावर्स होती है from higher level to lower level, इसे Decentralisation कहते हैं, जब हायर लेवल की पावर लोअर लेवल में भी दी जाए। विलेज में आ गया सबसे पहले पंचायत, जिसमें ग्राम सभा आ गई, जहाँ से पंच सरपंच इलेक्ट होते हैं। फिर आ गई आपकी ब्लॉक समिति, ब्लॉक लेवल पे, जिला परिषद आ गया डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। ठीक है, सिटीज़ में आ गई आपकी municipal corporations, municipal committees and municipal councils. ये थे Decentralisation के कुछ एग्जाम्पल्स। अब हम करेंगे difference, difference between federal and unitary government. ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये अभी तक FEDERALISM में हमने कवर नहीं किया है, तो इसीलिए हम इसे पढ़ते हैं।
कि यूनिटरी और फेडरल में क्या अंतर है। FEDERALISM के हमने की फीचर्स किए हैं तो हम उसी से स्टार्ट करते हैं। जो पावर्स हैं वो डिवाइड की गई हैं सेंटर और स्टेट में, ठीक है। ये FEDERALISM का की फीचर है, डिवीजन ऑफ पावर्स। तो यूनिटरी गवर्नमेंट में क्या होता है, जो पावर्स हैं वो ज़्यादातर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास रहती हैं, मतलब सेंट्रलाइज टेंडेंसी रहती है, concentration of powers in the centre. Federal government में क्या होता है, जो इसके यूनिट्स हैं, मतलब जो स्टेट्स हैं उनकी अपनी एंटिटीज़ होती हैं, अपनी आइडेंटिटीज़ होती हैं, जबकि यूनिटरी गवर्नमेंट में स्टेट्स बस पार्ट्स होते हैं एक सेंट्रल गवर्नमेंट के। फेडरल गवर्नमेंट में क्या होता है, डबल सेट ऑफ गवर्नमेंट होती है, मतलब सेंटर, सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, स्टेट गवर्नमेंट होती है, लेकिन यूनिटरी गवर्नमेंट में एक ही लेजिस्लेचर होता है और एक ही एग्जीक्यूटिव होता है, ठीक है। तो डबल सेट ऑफ गवर्नमेंट नहीं होती है। फेडरल गवर्नमेंट में क्या होता है, कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसे अमेंड किया जाता है through special method of amendment. क्यों? क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन रिजिड है। आपको कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करने के लिए स्टेट और सेंटर दोनों की परमिशन चाहिए। वैसे ही यूनिटरी गवर्नमेंट में हो गया कि प्रोसीजर ऑफ अमेंडमेंट काफ़ी सिंपल है, क्योंकि पावर जो है वो कंसंट्रेटेड है सेंटर में। फिर आपका आ गया फेडरल गवर्नमेंट में कि रिटन कॉन्स्टिट्यूशन मस्ट है। क्यों? क्योंकि सेंटर एंड स्टेट दोनों के रोल्स ऑलरेडी डिफाइंड होते हैं। यूनिटरी गवर्नमेंट में इंपॉर्टेंट नहीं है कि कॉन्स्टिट्यूशन रिटन फॉर्म में हो। फॉर एग्जाम्पल हम ब्रिटिश में देख सकते हैं, इंग्लैंड में देख सकते हैं कि वहाँ का कॉन्स्टिट्यूशन लिखित नहीं है। फिर आता है फेडरल गवर्नमेंट में कि यहाँ पे डबल सिटीजनशिप होती है, मतलब जो इंडिविजुअल्स हैं वो स्टेट के भी सिटीज़न हैं और कंट्री के भी सिटीज़न हैं, जबकि यूनिटरी गवर्नमेंट में ऐसा कुछ नहीं होता है। ये सिंगल सिटीजनशिप इसके अंडर आती है। लास्ट में आ गया रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन, ये तो हमें पता ही है क्योंकि आपको सेंटर एंड स्टेट दोनों को साथ लेके चलना है फेडरल गवर्नमेंट में, और यूनिटरी गवर्नमेंट में कॉन्स्टिट्यूशन में इट मे बी रिजिड और मे नॉट बी रिजिड, ऐसा कोई मस्ट रूल नहीं है, ठीक है। तो यूनिटरी गवर्नमेंट की एग्जांपल्स आ गई, जैसे फ्रांस आ गया, इंग्लैंड आ गया, जापान आ गया, और फेडरल गवर्नमेंट में आ गया India, यूएस, ब्राज़ील। तो ये था हमारा आज का टॉपिक FEDERALISM. ये Part 2 है, पार्ट 1 भी ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं, तो आप प्लीज़ देखें। अंत में मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, ठीक है। Stay home, staysafe, studyhard. Thank you.